नेक्स्ट है सागा ऑफ न्यू ग्रुपिंग्स। अब जो है वो विश्व के अंदर नई गुटबंदियां उभर करके सामने आई थी। अब विश्व जो है वो यूनिपोलर से लेकर के अब बाईपोलर तक जो है वो हो चुका है और अब हम ये कह सकते हैं कि मल्टीपोलर जो है वो वर्ल्ड बन चुका है। अब ना तो केवल यूएसए की हेजिमनी है, ना केवल रशिया की हेजिमनी है, बल्कि हम ये कह सकते हैं कि विश्व मल्टीपोलर हो चुका है। कई गुटबंदियां यहाँ पर उभर करके सामने हो चुकी हैं। क्षेत्रीय संतुलन को स्थापित करने के लिए भी जो वो गुट बनाए गए हैं और विश्व में शक्ति संतुलन को स्थापित करने के उद्देश्य से भी कई प्रकार की जो है वो ग्रुपिंग्स हो चुकी है। अब आप ये देख सकते हैं कि किस प्रकार जो एशिया है, एशिया के अंदर चीन है, भारत है, जापान है, ये अपने तरीके से अलग-अलग क्षेत्रीय जो बैलेंस है, जो रीजनल पावर ऑफ बैलेंस है, उसको कायम करने में जो है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक उसी तरह से लैटिन अमेरिका के अंदर आप देखते हैं कि ब्राजील है, ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। नॉर्थ अमेरिका के अंदर जो है वो कनाडा है, यूएसए है, ये महत्वपूर्ण है। यूरोप के अंदर जो है इंग्लैंड है, जर्मनी है, फ्रांस है और रशिया है, ये महत्वपूर्ण जो है भूमिका निभाते आ रहे हैं। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि एक न्यू ग्रुपिंग्स का जो है वो एक एज प्रारंभ है समकालीन विश्व इतिहास के अंदर। नेक्स्ट है वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। ये भी एक महत्वपूर्ण विशेषता मानी जा सकती है। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात जो द्वितीय विश्व युद्ध था उसमें एटम बम का प्रयोग किया गया था और अब हाइड्रोजन बम है या न्यूक्लियर वेपन्स जिसको आप कह सकते हैं या बायोलॉजिकल वेपन्स है, इस प्रकार के हथियार विनाशक जो मानव सभ्यता के लिए हैं उनको प्राप्त किया जा चुका है। अर्थात इससे भी हम ये कह सकते हैं कि विश्व के इतिहास पर कई महत्वपूर्ण प्रभाव जो इसके कारण पड़े हैं। वैसे तो विशेष करके जैसे बटन बटन रसल जैसे जो लेखक रहे हैं, उन्होंने वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन को कम करने की जो है वो कई प्रकार की सलाह दी है। कई ऐसे विश्व संगठन हैं, नाटो भी उनमें से एक है, जो रेस ऑफ आर्मामेंट को कम करने के लिए समय समय पर प्रस्ताव लाता है और उसके साथ साथ कोई कदम भी जो है उठाने के लिए महत्वपूर्ण कार्य करता है। लेकिन इसके बावजूद भी सभी जो कंट्रीज है वो अधिक से अधिक वेपन्स को प्राप्त करने की होड़ में लगे हुए हैं। इससे भी विश्व इतिहास के पटल पर जो है कई प्रभाव पड़े हैं। नेक्स्ट है क्रॉस कल्चर और पान कल्चर, जिसको आप कह सकते हैं पैन कल्चर। अब क्योंकि फास्ट कम्युनिकेशन है और फास्ट ट्रांसपोर्टेशन है उसके कारण और जो ट्रेड है या फिर डेलीगेशंस है, डिप्लोमेट्स है, एम्प्लॉयमेंट्स हैं, उसके उद्देश्य से एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में लोगों का आवागमन जो रहा, इसके कारण जो सांस्कृतिक परागमन है वो भी जो है वो प्रभावित हुआ। अर्थात अब हर देश के अंदर जो कल्चरल डाइवर्सिटीज हैं वो देखने को मिलती है, क्योंकि अब संस्कृति का आदान प्रदान बहुत सरल हुआ, चाहे वो डेलीगेशंस के माध्यम से, डिप्लोमेट के माध्यम से या कल्चरल एक्सचेंज जिसको आप कह सकते हैं उसके माध्यम से भी रहा। और जो साहित्य है, जो लिटरेचर है, जो एक देश से दूसरे देश में बड़ी सुगमता से पहुंचा, जिससे कि लोगों ने वहां की संस्कृति को जो प्रभावित किया, इसके कारण भी आज क्रॉस कल्चर और पैन कल्चर जैसी जो कंसेप्ट है वो विकसित हुए हैं विश्व इतिहास के अंदर। नेक्स्ट है पॉलिसी ऑफ लेसेस फेयर, यानी मुक्त व्यापार की नीति। जो पॉलिसी ऑफ प्रोटेक्शनिज्म जो थी 1920 और 1935 के पश्चात जो उभर करके सामने आई थी, अब उस पॉलिसी ऑफ प्रोटेक्शनिज्म को समाप्त करके जो टैरिफ रेजीम है, जो कस्टम ड्यूटीज हैं, उसको समाप्त किया गया है। अब यहाँ पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है या वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, यूरोपियन यूनियन है, नेफ्टा है, जी ट्वेंटी है, जी सेवन है, इस प्रकार के जो ग्रुप हैं जो समय समय पर जो आर्थिक और वाणिज्य नीति है, जो व्यापार की जो नीति है, उसको रेगुलेट करते हैं। और अब, अब विश्व के अधिकांश देश जो है वो मुक्त व्यापार की नीति को अपनाने के लिए बाध्य हैं, क्योंकि डब्ल्यूटीओ के समझौते के अनुसार जो है कोई भी देश एक निश्चित जो टैक्सेस हैं उन टैक्सेस के ऊपर से ज़्यादा जो है टैक्स नहीं ले सकते हैं, अर्थात अपने देश की मंडियों को बाहर देश के व्यापारियों के लिए, वाणिज्य के लिए जो है बंद नहीं किया जा सकता है। ये भी विश्व इतिहास के अंदर, समकालीन इतिहास के अंदर एक महत्वपूर्ण आप कह सकते हैं कि विशेषता रही है। उसके कारण जो देश की आर्थिक नीतियां हैं, व्यापार और वाणिज्य की जो नीतियां हैं वो प्रभावित हुई और इसके लोगों को जो है वो एक प्रकार का मार्केट के अंदर कई प्रकार की जो ऑप्शंस अवेलेबल हुए, मल्टीनेशनल कंपनी जो है स्थापित की गई एक दूसरे देशों में, और लोगों के पश्चात जो है वो अधिक विकल्प, लोगों को चुनने के लिए अधिक विकल्प जो है वो उपलब्ध हुए। ये एक महत्वपूर्ण व्यवस्था मानी जा सकती थी जिसने कि समकालीन इतिहास को प्रभावित किया। नेक्स्ट है मिलिट्रिज्म, सैनिकवाद। यद्यपि द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात जापान है या आप कह सकते हैं जो टर्की है, टर्की के साथ साथ जो जर्मनी है, उनके ऊपर कई प्रकार के प्रतिबंध लगाए गए थे, लेकिन विश्व के अधिकांश देशों ने अपनी सेनाओं को और भी प्रशिक्षित करने के साथ साथ उसे विस्तार करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसके कई कारण थे। एक तो जो बढ़ता हुआ टेररिज्म था और इसके साथ साथ जो एक्सट्रीम नेशनलिज्म है, उस नेशनलिज्म के आधार के ऊपर भी जो सैनिकवाद है उसको बढ़ावा मिला था। कई देशों ने सैनिक शिक्षा को कंपलसरी किया गया। सैनिक शिक्षा के साथ साथ हर एक नागरिक को आर्म लाइसेंस देने की जो है वकालत की गई, जिसके कारण सैनिकवाद को और भी बढ़ावा मिला था। तो ये समकालीन इतिहास के अंदर एक हम मान, एक विशेषता के रूप में इसका उल्लेख किया जा सकता है। नेक्स्ट है global warming and climate change. जो वैश्विक तापमान में वृद्धि है और जलवायु परिवर्तन है, यह भी समकालीन इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना मानी जा सकती है और समकालीन इतिहास को इसने जो है प्रभावित किया। इसके कारण जो संस्कृति में परिवर्तन हुए, जो पहनावे में परिवर्तन हुए, खाद्य पदार्थों में परिवर्तन हुए, वो इतिहास के लिए उल्लेख करने वाली बात मानी जा सकती है। उन्नीस सौ बानवे में जब अर्थ समिट हुआ था, जिसे कि रियो समिट के नाम से भी जाना जाता है, उसमें इस बात का उल्लेख किया गया था कि वैश्विक तापमान में जो है निरंतर वृद्धि हो रही है और अब इरेटिक जो रेंज जिसको आप कहते हैं उसके कारण जगह जगह पर जो है भूस्खलन है या क्लाउड बर्स्ट आप कह सकते हैं या जो है वो फ्लडिंग जिसको आप कह सकते हैं, कई स्थानों पर अत्यधिक जो है वो सूखा पड़ना, ये ग्लोबल वार्मिंग के कारण ही ऐसा हो पाया, जिसके कारण इतिहास के ऊपर भी इसके प्रभाव पड़ना स्वाभाविक है और इसलिए इसे हम एक विशेषता के रूप में जान सकते हैं। जो नदियां थी उनके कोर्सेज बदले और glaciers जो है वो मेल्ट हुए, जिसके कारण जो सभ्यताएं नदियों के तटों पर विकसित हुई थी उनके ऊपर खतरा मंडरा गया और उनकी संस्कृति में जो परिवर्तन हुए, कई प्रकार का माइग्रेशन हुआ, जिसके कारण क्रॉस कल्चर या आप कह सकते हैं इतिहास के अंदर कई सारी चीज़ों का जो है वो बदलाव हुआ, इसलिए हम इसे एक विशेषता के रूप में पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण जिसे आप कहते हैं। आज विश्व जो वो एक गांव के रूप में विकसित हो चुका है, फास्ट कम्युनिकेशन के कारण, फास्ट ट्रांसपोर्टेशन के कारण, सूचनाओं के द्रुत गति से आदान प्रदान के कारण जो है विश्व की किसी भी भाग में घटने वाली घटना का संपूर्ण विश्व में with in seconds, with in minutes जो है वो प्रचार प्रसार होता है या आप कह सकते हैं पहुंच होती है। इसके कारण आज जो संपूर्ण विश्व है एक ग्लोब के जो है वो एक विलेज के रूप में परिवर्तित हो चुका है। तो ये महत्वपूर्ण विशेषताएं थी जिसका कि उल्लेख आपने करना है। जो असाइनमेंट्स है आपकी आज के लिए, explain the main characteristics of modern and contemporary history in about 500 words. 500 शब्दों में जो विशेषताएं आधुनिक और समकालीन विश्व इतिहास की मैंने आपको पढ़ाई, उसका 500 शब्दों में उल्लेख करना है। So have a nice day and have a good day. Thank you very much.